प्रेंड मैं हूँ इंद्रानी और मैं आज सब के लिए लेकर आई हूँ एक डिलिशिश कॉमून रिसिप्ट कडाई पनीट यहां पर लगबग ए सो ग्राम पनीट लिया है इसमें हम एड करेंगे लाल मिर्च पाउडर और नमक और इसमें आधा लेम्बू का रस एड करके हम दस मिनिट के लिए अज़कर छोड़ देंगे मिनिट के बात एक कडाई में तेल कर लेते हैं उसमें पनीट को अच्छी तरह से प्राइब होना सही है पनीर फ्राई हो गए अभी उसी तेल में तटिप्र में ना में इसको फ्राई कर लेते हैं लिए उसको उठाकर उसमें ओनियों या प्याज जाल लेते हैं प्याज को भी फ्राई करके उठा लेंगे अब हम कड़ाई में एक चम्मत तेल गरम करके उसमें जीरा, साथ आठ ब्लक पेपर काली में, दो सी तीन हडी लाईची और एक दार्चिनी और फुक्रों में कटी हुए प्यास को डालेंगे प्यास को हलका सब फुन लेंगे, इसके बाद हम डाल देंगे अधरा और लसुन का पिल, इन सब को अच्छी से मिला लेंगे, फिर इसके फुम्टा, इसमें डालेंगे हम टमाटर और नमक, अब इस सब को अच्छी तरह से पकाएंगे, तो तक तक पकाएंगे जब तक टमाट अब हम इसका एक पेस्ट बना लिया है अब एक खड़ाई में तेल करम करके दो तेस्पत्ते एक बढ़ दार चिने और जो पीसी हुई पेस्ट या प्यूरी हमने बनाए थे उसको भी डाल जिया है इसमें एक चमत लाल मिर्ट का पाउडर कर दे अच्छे तरीके से इसके साथ दे एक बड़े चमत धनिया पाउडर और एक चोटा चमत हल्दी का पाउडर इन सब तो अच्छी तरह से हमने मिला कर नमक साधर नुचर दे दिया है अब हम दो मिनिट के लिए धका रज़ते हैं जब कि इसमें थोड़ा थोड़ा सा ओयल पूसना हो जाएंगे अब हम दो मिनिट के बाद धकन हटा कर सबको अच्छी तरह से और एक बार मिक्स कर लेंगे फिर इसमें हम डाल देते हैं कसूरी मेथी और थोड़ा सा क्रीम क्रीम इहां पर ओप्सनल है आप सहे तो मत डालिए फिर दो मिनिट के लिए हमने धक्कर रख दिये थे फिर देखो मसाला कितना सुंदर कलर आया है इसका अब हम जो फ्राइ के हुए ओनियोन और सिमला मिर्च भी डाल देते हैं और इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं फिर एक मिनिट के लिए और धक्कर रख देंगे एक मिनिट के बाद फिर दो तिर प्रिंट पकाने के बाद इसमें हम एक कर जाएंगे पनीर के टुट्रे हम पनीर को डाल देंगे और साथी में डाल देंगे एक चमत करम मसाला और कटी हुई धनिया हमें पनीर को जादा नहीं पकाना है सिर्फ एक मिनिट तक पका लेना है हमारा रेसिपी अगर आपको पूरा सभी पसंद आये है तो प्रीज एक लाइक जरूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्रीब करना ना भूलना